आज के इस वीडियो में हम स्पोर्ट्स करंट अफेयर का काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक कवर करेंगे, पेरिस पैरालिंपिक गेम्स 2024। इससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस बनते हैं आपके एग्जाम में जो पूछे जाएंगे, सारे हमने आज के इस वीडियो में कवर करवाए हैं और सारे क्वेश्चन के आंसर हमने डिटेल में डिस्कस करवाए हैं। तो आप वीडियो को ध्यान से देखिएगा, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और नॉलेजेबल वीडियो होने वाली है आपके सभी एग्जाम के लिए। और लास्ट में एक क्वेश्चन पूछा है मैंने आपसे, जिसका आंसर आपको कमेंट करना है। शुरू करेंगे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। पैरालंपिक में भारत को कितने पदक मिले हैं अभी? ये जो अभी 2024 में आयोजित हुआ है पेरिस पैरालिंपिक, इसमें भारत देश ने टोटल कितने मेडल्स जीते हैं? तो याद रखिएगा 29। कितने? 29 पदक जीते हैं। और समझ लेते हैं डिटेल में। भारत ने पेरिस 2024 खेलों में पैरालंपिक इतिहास में अपना सबसे सफल प्रदर्शन करते हुए कुल 29 पदक जीते, जिसमें से 7 तो स्वर्ण हैं, 9 रजत हैं और 13 जो है कांस्य पदक हैं। पैरालंपिक गेम्स पेरिस 2024 जो है यह 28 अगस्त से 8 सितंबर तक आयोजित हुआ था। ठीक है, अगला प्रश्न है, पैरालंपिक 2024 खेलों में भारत का कौन सा स्थान रहा है? तो भारत आया है इसमें 18वें नंबर पर। भारत आया है 18वें नंबर पर और टोटल कितने मेडल्स जीते हैं? 29 मेडल जीते हैं। देखिए चाइना की हम बात करें जो टॉप पर आया है, 220 मेडल इन्होंने जीते हैं। कितने? 220 मेडल। फिर दूसरे नंबर पर है ग्रेट ब्रिटेन, जिसने 124 मेडल जीते। यूनाइटेड स्टेट थर्ड नंबर पर आया है, जिसने 105 मेडल जीते हैं। चौथे नंबर पर है नीदरलैंड्स, जिसने 56 पदक जीते हैं टोटल, है ना। और इंडिया की हम बात करें तो 29 पदक हासिल किए हैं। थोड़ा सा और समझ लेते हैं। पेरिस पैरालिंपिक गेम्स की क्लोजिंग सेरेमनी जो है 8 सितंबर को देर रात को ख़त्म हुई। 28 अगस्त को ही शुरू हुए थे, जिसमें 168 पैरालंपिक कमेटी के देशों ने हिस्सा लिया था। क्लोजिंग सेरेमनी में करीब 4400 एथलीट्स पहुंचे थे। पेरिस में भारत ने ऐतिहासिक प्रदर्शन करते हुए 29 मेडल हासिल किए, जिसमें से 7 गोल्ड, 9 सिल्वर, 13 ब्रॉन्ज मेडल हैं। एथलीट्स ने, जो एथलीट्स थे भारतीय टीम से जो गए थे, उसमें से उन्होंने सबसे ज़्यादा 17 मेडल इसमें हासिल किए हैं। ठीक है, और देखिए भारत जो है टैली, मेडल टैली जो होती है ना, मतलब जिसमें पता चलता है कौन टॉपर है कौन नहीं है, उसमें 18वें नंबर पर आया। टोक्यो पैरालंपिक 2020 की हम बात करें, उससे पहले 2020 में आयोजित हुआ था, है ना। 2020 में तो नहीं हुआ था वो, थोड़ा आगे पीछे हुआ था क्योंकि कोरोना हुआ था ना। वैसे देखा जाए तो हर 4 साल में आयोजित होते हैं, जैसे 2020 में, फिर 2024 में, अब 2028 में, है ना, हर 4 साल में आयोजित किए जाते हैं। तो टोक्यो पैरालंपिक 2020 की हम बात करते हैं, तब भारत ने 5 गोल्ड जीते थे, 8 सिल्वर थे, उसमें 6 ब्रॉन्ज मेडल थे। कुल कितने थे? 19 मेडल थे। तब भारत आया था 24वें नंबर पर, अभी है 18वें नंबर पर। और टोटल कितने पदक जीते हैं?
उनतीस पदक हासिल किए हैं। ठीक है, दोनों आपको याद रखना है, टोक्यो टोक्यो पैरालंपिक का भी याद रखना है और इसका भी याद रखना है। पेरिस पैरालिंपिक 2024 में अवनी लेखरा ने किस खेल में गोल्ड मेडल हासिल किया? तो इन्होंने निशानेबाजी खेल में गोल्ड मेडल हासिल किया है। किसने? अवनी लेखरा ने। देखिए इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं। पेरिस पैरालिंपिक 2024 में गोल्ड के साथ भारत के पदकों का खाता खुल गया। शूटिंग में अवनी लेखरा ने इतिहास दोहराते हुए 10 metre air rifles standing SH1 event में गोल्ड मेडल जीता। अवनी ने इस बार शानदार प्रदर्शन करते हुए 249.7 अंकों के साथ नया पैरालंपिक रिकॉर्ड बनाया है। नेक्स्ट है, पेरिस पैरालिंपिक 2024 में एथलीट निषाद कुमार ने ऊंची कूद में कौन सा पदक जीता? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी वाला, रजत। ठीक है, इन्होंने रजत पदक हासिल किया है। पेरिस पैरालिंपिक 2024 में एथलीट निषाद कुमार ने पुरुषों की ऊंची कूद T47 स्पर्धा में रजत पदक हासिल किया। टोक्यो में दूसरे स्थान पर रहे निषाद कुमार को रजत पदक मिला था। टोक्यो में भी ये दूसरे स्थान पर थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पैरालंपिक या ओलंपिक में ट्रैक एंड फील्ड इवेंट्स में दो पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला एथलीट कौन बनी? तो वह कौन है? इनका नाम क्या हो जाएगा? ये है प्रीति पाल। ठीक है, इनका नाम है प्रीति पाल। और समझ लेते हैं, पैरा एथलीट प्रीति पाल पैरालंपिक या ओलंपिक में ट्रैक एंड फील्ड इवेंट्स में दो पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला एथलीट बनी है। प्रीति पाल ने पेरिस पैरालिंपिक 2024 में 200 मीटर T35 दौड़ में कांस्य पदक जीता। इससे पहले प्रीति ने महिलाओं की T35 100 metre दौड़ में कांस्य पदक जीता था। आगे बढ़ते हैं, कपिल परमार किस खेल में पैरालंपिक पदक जीतने वाले पहले भारतीय एथलीट बने? तो आंसर यहाँ पर सी से हो जाएगा, जूडो में। ठीक है, जूडो में। और जान लेते हैं, देखिए important point, para athlete Kapil Parmar ने इतिहास रचते हुए पेरिस पैरालंपिक में जूडो में देश को कांस्य पदक दिलाया। 24 वर्षीय भारतीय जूडोको ने जूडोका ने जे वन क्लास इवेंट में यह जो कांस्य पदक मैच है 10-0 से जीता है। इसके साथ ही कपिल परमार पैरालंपिक पदक जीतने वाले पहले भारतीय एथलीट बने हैं। नेक्स्ट है, पेरिस पैरालिंपिक 2024 में सुमित अंतिल किस इवेंट में गोल्ड मेडल जीते? ये जैवलिन थ्रो में गोल्ड मेडल जीते हैं। किसमें? जैवलिन थ्रो में।
पेरिस पैरालिंपिक 2024 में भारत के star javelin thrower Sumit Antil ने javelin throw F sixty four final event में जबरदस्त प्रदर्शन करते हुए स्वर्ण पदक हासिल किया। उन्होंने 70.59 मीटर की अविश्वसनीय थ्रो के साथ टोक्यो पैरालिंपिक 68.55 मीटर में बनाए गए अपने ही रिकॉर्ड को तोड़ा। इसके साथ ही उन्होंने अपना मेडल बरकरार भी रखा है। नेक्स्ट है पेरिस पैरालिंपिक 2024 की क्लोजिंग सेरेमनी में भारत का ध्वजवाहक कौन है? तो वह है तीरंदाज हरविंदर सिंह और धाविका प्रीति पाल। देखिए डिटेल में समझ लेते हैं। पेरिस पैरालिंपिक 2024 की क्लोजिंग सेरेमनी में भारतीय ध्वजवाहक होंगे, इसका ऐलान हो गया था ना, वैसे हो चुका है, सब कुछ खत्म हो चुका है अभी। तीरंदाज हरि हरविंदर सिंह जो है, तीरंदाज हरविंदर सिंह और धाविका प्रीति पाल रविवार देर रात को होने वाली क्लोजिंग सेरेमनी में ये भारत के ध्वजवाहक रहे, है ना। ये हैं तीरंदाज हरविंदर सिंह और ये हैं धाविका प्रीति पाल। आगे बढ़ते हैं। पेरिस पैरालिंपिक 2024 में पदक तालिका में शीर्ष पर कौन सा देश रहा? जैसा हमने देखा चीन है शीर्ष पर, ठीक है। देखिए सोचने वाली बात है, चाइना और जो हमारा भारत देश है उनकी जो पॉपुलेशन है वो लगभग सेम है, ठीक है, लगभग सेम है, ज़्यादा फ़र्क नहीं है। उसके बाद भी आप देखेंगे चाइना कितने ज़्यादा ऊपर है और भारत देश हमारा कहाँ पर है। बहुत सारे लोग हैं जो नेता वगैरह हैं वो भी यही कहते हैं कि पॉपुलेशन भारत देश की बहुत ज़्यादा है, इस वजह से हम आगे नहीं बढ़ पाते हैं। लेकिन आप देख सकते हैं कि जो चाइना है, चीन, इसने पॉपुलेशन का कितना अच्छा यूज़ कर रखा है, है ना, एक सेना की तरह इन्होंने इसका यूज़ कर रखा है, हर फील्ड में हर जगह पर ये अपनी इस पॉपुलेशन का बहुत ही अच्छा यूज़ करते हैं। तो आप देख सकते हैं चाइना ने 220 मेडल टोटल जीते हैं। कितने? 220। ये पेरिस पैरालिंपिक की बात है, ओलंपिक में भी आप देख सकते हैं इनका प्रदर्शन काफ़ी ज़्यादा बेहतर रहा है। चाइना, चीन जो है यहाँ टॉप पर है 220 मेडल के साथ। ब्रिटेन दूसरे नंबर पर आता है 124 मेडल के साथ। तीसरे नंबर पर है अमेरिका 105 मेडल के साथ। नीदरलैंड है छप्पन मेडल के साथ। चौथे नंबर पर ब्राज़ील है, ब्राज़ील ने जीते हैं नवासी मेडल और ये पाँचवें नंबर पर है, ठीक है। इस तरह से आप और देखेंगे फिर इटली है, यूक्रेन है, यूक्रेन भी आप यहाँ पर देख सकते हैं उसने भी कितने सारे मेडल जीते हैं, है ना, कितने बयासी मेडल जीते हैं यूक्रेन ने, सातवें नंबर पर आया। फ्रांस, ऑस्ट्रेलिया, जापान और भारत देश को आप देखिए ये अट्ठारहवें नंबर पर है, उनतीस मेडल जीते हैं और अट्ठारहवें नंबर पर आए। आप देख सकते हैं यहाँ पर यूक्रेन जैसी कंट्री भी बहुत अच्छा यहाँ पर प्रदर्शन कर रही है। चलिए और जान लेते हैं डिटेल में। ऐसा ना लगातार छठी बार हुआ है कि चीन स्वर्ण पदक तालिका में टॉप पर रहा है, लगातार छठवीं बार ऐसा हुआ है। चीन ने टोटल यहाँ पर अगर हम स्वर्ण की बात करें, सिर्फ स्वर्ण मेडल्स की बात करते हैं तो चौरानवे स्वर्ण तो इन्होंने जीते हैं, 220 टोटल जीते हैं।
अब जो सबसे इम्पोर्टेंट है वह यह कि पेरिस पैरालिंपिक 2024 में भारत के कितने पदक विजेता रहे हैं, किस किस कैटेगरीज में इन्होंने जीता है, कौन सा पदक हासिल किया है, ये कवर करते हैं। और लास्ट में क्वेश्चन पूछा है मैंने आपसे, आंसर ज़रूर बताइएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, पहले बात हम करते हैं अवनी लेखरा के बारे में। इन्होंने महिलाओं की 10 मीटर air rifle standing SH1 shooting में स्वर्ण पदक जीता। फिर मोना अग्रवाल, इन्होंने महिलाओं के 10 मीटर air rifle standing SH1 shooting में कांस्य पदक जीता। प्रीति पाल ने महिलाओं की 100 मीटर T35 एथलीट्स में कांस्य पदक जीता। फिर है मनीष नरवाल, पुरुषों की 10 मीटर एयर पिस्टल SH1 shooting में रजत पदक जीता। रुबीना फ्रांसिस महिलाओं की 10 मीटर एयर पिस्टल SH1 shooting में कांस्य पदक जीता। देखिए वापस यहाँ पर प्रीति पाल का नाम आया है, दो बार नाम आया है इनका। प्रीति पाल महिलाओं की 200 मीटर T35 एथलेटिक्स में कांस्य पदक इन्होंने जीता। ठीक है, इन्होंने याद रखिएगा प्रीति पाल जो है इन्होंने महिलाओं के 100 मीटर में भी जीता है और 200 मीटर में भी जीता है और दोनों में इन्होंने कांस्य पदक हासिल किया। निषाद कुमार पुरुषों की ऊंची कूद T47 एथलेटिक्स में इन्होंने रजत पदक जीता। इनके बाद है योगेश कथुनिया, पुरुषों की डिस्कस थ्रो F56 एथलेटिक्स में रजत पदक जीता। नितेश कुमार पुरुषों की एकल स्पर्धा SL3 बैडमिंटन में स्वर्ण पदक जीता। तुलसीमती मुरुगेसन महिला एकल SU5 बैडमिंटन में रजत पदक इन्होंने जीता। मनीषा रामदास महिला एकल SU5 बैडमिंटन कांस्य पदक जीता। सुहास यतिराज पुरुष एकल SL4 बैडमिंटन में इन्होंने रजत पदक जीता। ठीक है, आप यहाँ पर देख सकते हैं कैटेगरीज में अलग अलग नाम है यहाँ पर, SL4, SL, SU5, ये सब कैटेगरीज हैं, इनको आप याद रखिएगा। फिर है राकेश कुमार, शीतल देवी, इन दोनों ने मिश्रित टीम कंपाउंड ओपन में तीरंदाजी में इन्होंने कांस्य पदक हासिल किया। ठीक है, कांस्य पदक। सुमित अंतिल पुरुष भाला फेंक F64 एथलेटिक्स इन्होंने स्वर्ण पदक जीता। नित्या श्री सिवान महिला एकल SH6 बैडमिंटन में कांस्य पदक जीता। दीप्ति जीवनजी महिला 400 मीटर T20 एथलेटिक्स में इन्होंने कांस्य पदक जीता। सुंदर सिंह गुर्जर इन्होंने पुरुष भाला फेंक F46 एथलेटिक्स में कांस्य पदक जीता। अजीत सिंह पुरुष जैवलिन F46 एथलेटिक्स में रजत पदक जीते हैं।
फिर देखिएगा मरियप्पन थंगावेलु पुरुष हाई जंप T sixty three एथलेटिक्स में इन्होंने कांस्य पदक जीता। शरद कुमार पुरुष high jump T sixty three athletics में रजत पदक जीता। सचिन खिलारी पुरुष शॉटपुट F forty six एथलेटिक्स में इन्होंने रजत पदक जीता। हरविंदर सिंह पुरुष व्यक्तिगत रिकर्व तीरंदाजी में इन्होंने स्वर्ण पदक जीता है। धर्मवीर पुरुष क्लब थ्रो एफ थ्रो 51 एथलेटिक्स में इन्होंने स्वर्ण पदक जीता। प्रणव शर्मा पुरुष क्लब थ्रो 51 एथलेटिक्स में रजत पदक जीता। कपिल परमार पुरुष जूडो 60 किलोग्राम जूडो में इन्होंने कांस्य पदक जीता। और इतिहास में पहली बार भारत देश ने जूडो में कोई मेडल जीता है पैरालंपिक में, ठीक है, कांस्य मेडल जीता। नेक्स्ट है प्रवीण कुमार, इन्होंने T sixty four high jump athletics में स्वर्ण पदक हासिल किया। होकाटू सेमा पुरुष शॉट पुट F fifty seven athletics में कांस्य पदक जीता। सिमरन सिंह महिला 200 मीटर टी ट्वेल्व एथलेटिक्स में इन्होंने कांस्य पदक जीता। और आखिरी है नवदीप सिंह पुरुष जैवलिन एफ फोर्टी वन एथलेटिक्स में इन्होंने स्वर्ण पदक जीता। ठीक है, टोटल कितने मेडल अभी हमने हासिल किए इसमें? उनतीस मेडल और आए हैं अट्ठारहवें नंबर पर। ठीक है, चलिए बताइए इसका आंसर क्या होगा। पैरालंपिक या ओलंपिक में track and track and field events में दो पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला एथलीट कौन बनी है? तो वह कौन है आपको कमेंट करके बताना है। इन्होंने ट्रैक एंड फील्ड इवेंट्स में दो पदक जीते हैं। करेक्ट आंसर क्या है? चार ऑप्शन है आपके पास। और यह भी बताइएगा वो कौन से इवेंट्स थी जिसमें इन्होंने मेडल जीता और कौन सा मेडल जीता, भारत देश किस पोजीशन पर आया है और टॉप पर कौन सा देश है। ये सारी चीज़ें आपको कमेंट करनी है। चलिए आज की वीडियो में इतना ही। आई होप यह वीडियो आपको पसंद आई होगी। आपको ना इसका पीडीएफ मिलेगा डिस्क्रिप्शन में रिवीजन करने के लिए, आप ज़रूर डाउनलोड कर लेना। पीडीएफ बिल्कुल फ्री है, कोई चार्ज आपसे नहीं लिया जाएगा। चलिए आज के वीडियो में इतना ही। लास्ट तक पूरा देखने के लिए थैंक यू.